इस वीडियो में मैं black underarms को clean करने का जो तरीका आपको बताने वाली हूँ ना, उसे देखकर आप लोग भी हैरान हो जाओगे। सिर्फ एक बार के यूज करने से ही इससे कम से कम 50% जो है रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और जो ladies cut sleeves black underarms की वजह से नहीं पहन पाती हैं, उनके सामने बहुत प्रॉब्लम होती है कि कट स्लीव्स नहीं पहन पाती हैं, उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो सबसे पहले मैं आपको जो है इसका तरीका बता देती हूँ कि क्या इसे हम पेस्ट को किस तरीके से यूज करेंगे। और इसमें मैंने जो यूज किए हैं चीज़ें वो घर में से ही यूज किए हैं, बहुत ईजीली मिल जाएंगी। और सिर्फ तीन चीज़ों का मैंने इसमें यूज किया है। सबसे पहले मैं आपको तरीका बता देती हूँ, जो मैंने यूज किया है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, क्योंकि मैं पहले आप लोगों को रिजल्ट दिखा देती हूँ कि इसका कितना अच्छा रिजल्ट है और कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो मैंने ये जो पेस्ट बनाया है घर पर ही बनाया है, सिर्फ तीन चीज़ों को मिलाकर। और इसे हमें क्या करना है, इसे रेडी करने के बाद जो है अभी मैं आपको पूरा बता दूंगी कि मैंने इसमें क्या-क्या मिलाया है और घर से ही जो चीज़ें मिल जाती हैं उन्हीं को मिलाकर बनाया है। रिज़ल्ट बहुत बेस्ट है। तो इस पेस्ट को हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारे अंडर आर्म्स हैं वहाँ पर आ, आ, clean कर लेंगे एक सिंपल पानी से, साफ साफ पानी से, और उस जगह को जो है बिल्कुल सुखा लेंगे। सुखाने के बाद जो है एक ब्रश लेंगे और ब्रश की हेल्प से जो मैंने पेस्ट तैयार किया है उसे अच्छे से अप्लाई कर देंगे। अब हमें क्या करना है, अप्लाई करने के बाद इसे 15 मिनट के लिए जो है छोड़ देना है, सिर्फ 15 मिनट। इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई इचिंग नहीं होगी, कोई रेडनेस, कोई साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं होगा। तो 15 मिनट छोड़ने के बाद क्या करना है, मैंने इसमें जो तीन चीज़ें मिलाई हैं उसमें से एक है नींबू, लेमन। तो वही लेमन जिसमें से मैंने रस निकाला था वही लेमन जो है मैं लेकर के उल्टा करके जहाँ पर मैंने पेस्ट अप्लाई किया है उसी पर जो है पाँच मिनट के लिए राउंड राउंड में स्क्रब की तरह जो है घुमाऊंगी। और ध्यान रखना है बस बहुत ज़्यादा मतलब टाइट नहीं रगड़ना है, बहुत सॉफ्टली सॉफ्टली मसाज करेंगे और हल्का हल्का जो है सिर्फ पाँच मिनट, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं करेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आपको इससे मिल जाएगा। एक बार के यूज करने से आपको कम से कम जो ब्लैकनेस है वो हंड्रेड परसेंट तो नहीं होगी, लेकिन फिफ्टी परसेंट जो है बिल्कुल क्लीन हो जाएगी। आप लोग इस तरह इसी मेथड को जो है हफ्ते में एक बार करें और मुश्किल से मुश्किल तीन बार अगर आप लोग इसे यूज करेंगे तो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तीन बार की सिटिंग से बिल्कुल क्लीन हो जाएगा ये एरिया और बिल्कुल साफ़ होगा, फिर बहुत अच्छा फील होगा अगर कट स्लीव्स भी पहनेंगे तो। ये देखिएगा कितना अच्छा रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने इसमें क्या-क्या मिलाया है। घर में हमारे जो है एक तो लेमन होता है, एक लिया है मैंने यहाँ पर जो है, ये देखिए कितना अच्छा क्लीन बिल्कुल एकदम हो गया है। तो चलिए बना लेते हैं इस पेस्ट को। एक तो लेंगे हम लेमन और दूसरा लिया है मैंने यहाँ पर कोलगेट। ये आप लोग देख सकते हैं मैंने सामान सारा जो है यहाँ पर दिखाने के लिए रखा हुआ है ताकि मैं इसे आपके सामने बना सकूँ। ये है बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर दो चीज़ों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बेकिंग सोडा अलग होता है, बेकिंग पाउडर अलग होता है। तो मैंने यहाँ पर जो लिया है वो लिया है बेकिंग सोडा और दूसरा लिया है मैंने कोलगेट जो कि वाइट कलर का होता है और तीसरा है लेमन जूस। तो तीनों को क्या करेंगे, क्वांटिटी उसी हिसाब से बनाएंगे जितनी हमें ज़रूरत है। तो मैंने यहाँ पर लेमन मेरा थोड़ा बड़ा था तो काफ़ी रस निकल गया था, इसमें सिर्फ आधा ही यूज किया है मैंने। और इसमें झाग से उठ जाएंगे क्योंकि इसमें बेकिंग सोडा मिला हुआ है। और ब्रश की हेल्प से जो है इसे अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट को बना कर करके जो है रखना नहीं है, साथ के साथ अप्लाई करना है। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए।